Hello everyone, this is me Shivani Shivi और आप सबका स्वागत है मेरी यूट्यूब चैनल पे। सो, आज मैं बात करने वाली हूँ palash Ke Ped के बारे में। तो ये है palash ke Ped के फूल। इस तरीके के फूल palash ke Ped पे खिलते हैं। तो जो palash है वो एक बहुत ही औषधीय गुण वाला पौधा है। उत्तर प्रदेश में इसको राजकीय वृक्ष भी कहा जाता है और यह पौधा औषधीय गुण से भरपूर है। palash के फूल लाल रंग के होते हैं, सारे फूल लाल हैं, इसलिए इसे जंगल की आग भी कहा जाता है इसको, क्योंकि जब इस पेड़ पे पूरे लाल कलर के फूल खिल जाते हैं तो दूर से ऐसा लगता है देखने पर कि जैसे कहीं पर आग लगी हो, तो इसलिए इसे जंगल की आग भी कहते हैं। palash की लकड़ी का उपयोग यज्ञ में भी किया जाता है। palash पेड़ पूरे देश में पाया जाता है और यह भारतीय पेड़ है। palash के फूल लाल रंग के होते हैं और इनके खिलने के मौसम में पूरे पेड़ पर लाल रंग के फूल आ जाते हैं और ये जब फूल थोड़े बहुत नीचे भी गिरते हैं तो सड़क पर भी पूरे लाल लाल फूल बिखर जाते हैं। यह पेड़ बहुत ज़्यादा लाभकारी, बहुत औषधीय गुण वाले होते हैं। बहुत सारी बीमारियों में इसके फूल, पत्तियाँ, जड़ों का उपयोग किया जाता है। तो palash ke Ped के फ़ायदों के बारे में बात करते हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ इसका फूल ही फ़ायदेमंद है, इसके फूल, इसके फूल के अंदर के बीज, इसकी पत्तियाँ, इसकी जड़ें, इसकी तने, हर एक चीज़ बहुत ज़्यादा लाभकारी है। ये पौधा आँखों के लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी है। अगर आँखों में कोई भी समस्या है, जलन हो रही है, आँखों से पानी आ रहा है या आँखों में और भी आ, कोई दिक्कत है तो ये palash का पौधा बहुत ज़्यादा उपयोगी है। ये पौधा पेट की समस्याओं के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर आपके पेट में सूज सूजन हो रही है, पेट में एसिडिटी हो रही है, पेट फूल रहा है, तो उसमें भी ये पौधा बहुत ज़्यादा कारगर साबित होता है। palash ke Ped के ये जो फूल हैं ये सूजन में भी, अगर आपके शरीर में किसी भी हिस्से में सूजन हो गई है तो ये वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा उपयोगी हैं। आप इसके फूल को स्टीम करके, उबाल के, जहाँ पर भी आपके हाथ में, पैर में, जहाँ पर भी सूजन है, इसके फूल को अगर आप उधर बांध लेंगे तो कुछ ही समय में आपकी सूजन ख़त्म हो जाएगी। तो ये जो palash का पौधा है ये खून साफ़ करने में भी बहुत ज़्यादा मदद करता है, शरीर से टॉक्सिन को बाहर निकाल देता है और ये बहुत ज़्यादा उपयोगी है। अगर कोई बवासीर की बीमारी से भी परेशान है तो उसका भी इलाज इन palash ke Ped, पलाश के फूलों से, palash की पत्तियों से, palash की जड़ों से किया जा सकता है। त्वचा से संबंधित बीमारियों में भी ये फूल बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। आजकल पॉल्यूशन की वजह से जो हमारी स्किन है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है और जिसकी वजह से हम बाज़ार से जाके ना जाने कितनी केमिकल वाली क्रीम्स ले आते हैं, लेकिन उनका भी कोई ज़्यादा लंबे समय तक फ़ायदा नहीं है। कुछ टेम्परेरी फ़ायदा ज़रूर मिल जाता है बट लंबे समय तक नहीं। तो स्वास्थ्य से जुड़ी बीमारियों में भी ये palash का पौधा बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर किसी को दस्त रोग है तो दस्त रोग में भी palash के बीज बहुत ज़्यादा उपयोगी हैं। या फिर अगर किसी को नकसीर की दिक्कत है जिसमें यानी कि जो नाक में से खून आने लगता है गर्मियों की वजह से बहुत ज़्यादा, तो उसमें भी ये पौधा बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद, बहुत ज़्यादा लाभकारी है। जैसा कि मैंने आप सबको बताया कि बहुत ज़्यादा औषधीय गुण वाला पौधा है, तो नेचर ने हमें बहुत सारी चीज़ें औषधीय गुण वाली दे रखी हैं, बट हमें शायद बाहर की जो केमिकल वाली चीज़ें हैं वो ज़्यादा पसंद आती हैं। जो नेचुरल चीज़ें हैं वो शायद कहीं ना कहीं हम भूल गए हैं और हमें शायद नहीं पता। और जो लेडीज़ प्रेग्नेंट होती हैं उनके लिए भी बहुत ज़्यादा उपयोगी है, जिसकी वजह से उनका जो बेबी होता है वो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है और उसमें भी आप ये इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसको किस तरीके से इस्तेमाल करना है, अगर आप चाहते हैं कि मैं उसकी भी डिटेल्ड वीडियो बनाऊं कि सूजन में किस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है या अगर त्वचा से रिलेटेड किस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी बता सकते हैं। और आज के लिए बस इतना ही। I hope आपको आज का लेसन पसंद आया होगा और अगर आया है तो इस, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, सो that जो आपको लेटेस्ट वीडियोस हैं वो टाइम से मिलती रहे और मैं कोशिश करूँगी मैं आप तक और भी वैल्यूएबल कंटेंट पहुँचाती रहूँ। सो आज के लिए बस इतना ही। Okay, bye bye.